हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल jayshri stitching में। फ्रेंड्स, ब्लाउज के armhol में परफेक्ट shape किस प्रकार से देना चाहिए कि जिससे हमारा ब्लाउज की फिटिंग जो है परफेक्ट आए और armhol में फुलान भी ना आए, तो इस बारे में आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप ना करिएगा। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले ये अपना शोल्डर का लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने शोल्डर की लाइन ड्रॉ कर ली है। अब देखिए यहाँ पर हम शोल्डर बिल्कुल नॉर्मल नेक के हिसाब से लेंगे, जो हमारा आठ इंच, नौ इंच या फिर सात इंच, साढ़े सात इंच इस प्रकार से हमारा पीछे का गला रहता है। तो उसी के हिसाब से मैंने नार्मल डीप नेक के हिसाब से यहाँ पे शोल्डर लिए हैं। तो यहाँ पर देखिए हम एक और मार्किंग नीचे की तरफ भी कर लेते हैं ताकि हमारी ये जो armhol वाली लाइन है ये बराबर सीधे आ जाए। तो देखिए इस प्रकार से हम इसको सीधा कर देते हैं। अब देखिए armhol की लंबाई आप अपने चेस्ट के साइज़ के हिसाब से ले सकते हैं। ज़्यादा चेस्ट है तो ज़्यादा armhol की लंबाई रहेगी, कम चेस्ट साइज़ है तो कम armhol की लंबाई रहेगी। तो यहाँ पर हम चौंतीस इंच चेस्ट साइज़ के हिसाब से ही armhol की लंबाई लेंगे। तो आपका जो भी साइज़ हो आप उसी हिसाब से लीजिएगा। और अगर आपको नहीं पता कि चेस्ट के साइज़ के हिसाब से आपको कितना armhol की लंबाई लेनी चाहिए या फिर नार्मल डीप नेक के हिसाब से भी आपको कितना शोल्डर लेना चाहिए, तो इसका भी चार्ट मैंने ऑलरेडी पहले ही शेयर किया हुआ है, तो आप मेरे चैनल पर वो देख सकते हैं या फिर मैं उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ देख सकते हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पे इस armhol की लंबाई लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम चौंतीस इंच चेस्ट साइज़ के हिसाब से armhol की लंबाई लेंगे साढ़े पाँच इंच। तो यहाँ पर देखिए ये मैंने साढ़े पाँच इंच पर इस तरह से मार्किंग कर ली है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हम इस प्रकार से एक सीधी लाइन खींच देंगे। ये देखिए स्केल की मदद से इसको खींचेंगे। अब इसके बाद हम इसी लाइन पर अपना चेस्ट का साइज़ लेंगे। यहाँ पर हम चौंतीस इंच चेस्ट का साइज़ ले रहे हैं। तो ये देखिए साढ़े आठ इंच पर हम इसका मार्किंग करेंगे, इसका फोर्थ पार्ट। तो ये देखिए इस प्रकार से टेप को रखेंगे और साढ़े आठ इंच पर हम इसका निशान लगाएंगे। तो ये देखिए ये मैंने साढ़े आठ पर इसका मार्किंग कर लिया है। अब इसके बाद देखिए इसके बाद बारी आती है armhol का shape देने की। तो यहाँ पर कुछ लोग क्या करते हैं, देखिए सीधा यहाँ से ऊपर से armhol का shape देना स्टार्ट कर देते हैं। ये देखिए इस प्रकार से। तो ये जो ये तरीका है ये बहुत ही गलत तरीका है। इससे आपके ब्लाउज में armhol के साइड में फुलान आ सकता है, फ्रंट में या फिर बैक में, दोनों तरफ फुलान आएगी। तो ये जो प्रॉब्लम है आपके इस armhol के shape देने के कारण आती है। और एक बार अगर ब्लाउज़ सिल जाता है तो उसको दोबारा से ठीक करने में बहुत दिक्कत होती है, परेशानी होती है। आप उसको फिर से आपको पूरा सिलाई निकालना पड़ता है। तो पहले से आपको इसका परफेक्ट shape देना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इस साइज में हमें यहाँ कॉर्नर से बिल्कुल सवा इंच पर इस तरह से मार्किंग करनी है। देखिए टेप को इस प्रकार से रखेंगे, बिल्कुल सवा इंच पर यहाँ पर मार्किंग करेंगे और यही से हम अपने armhol ka shape देंगे। अब देखिए ये तो हो गया पहला मार्किंग। अब दूसरा मार्किंग हमें इस प्रकार से देखिए टेप को रखना है और यहाँ पर सेंटर पर देखिए हाफ करेंगे और इस प्रकार से बीचों बीच इस तरह से मार्किंग करेंगे। अब देखिए इस साइड से भी हमें तीसरा मार्किंग करना है, तो डेढ़ इंच यहाँ पर हमने मार्जिन नहीं लिया था तो हमने ले लिया, आप चाहे तो दो इंच भी ले सकते हैं। अब फिर से टेप को इस प्रकार से रखेंगे जहाँ पर हमने मार्जिन वाला मार्किंग किया है वहाँ पर, और इस तरह से हाफ करेंगे और यहाँ पर इसका हाफ करके एक निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये थोड़ा दूर ज़्यादा दूरी पर हो गया था एक निशान, तो अभी मैंने परफेक्टली लगा दिया है। अब देखिए इसको इन तीनों निशानों को इस तरह से मिलाते हुए हमें armhol ka shape दे देना है। ये देखिए इस प्रकार से, तो ये हमने यहाँ पर इस प्रकार से armhol का बराबर शेप दे दिया है। इसको हम डार्क कर लेते हैं। तो इस प्रकार से जो है आपको armhol ka shape देना है। हाथ से मैंने ये दिया है, आप चाहे तो इस प्रकार से फ्रेंच कर्व की मदद से इस प्रकार से रख के armhol ka shape दे सकते हैं। और अगर आपके पास इस प्रकार से फ्रेंच कर्व नहीं है तो आप जिस प्रकार से मैंने हाथ से शेप दिया है उस प्रकार से भी आप दे सकते हैं। तो ये देखिए ये हमने बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे शेप दे दिया है। अब हम देखिए इसके बाद हम फ्रंट armhol ka shape यहाँ पर बना देते हैं। तो देखिए इस प्रकार से रखेंगे फ्रेंच कर्व को और यहाँ पर देखिए इस प्रकार से शेप दे देंगे। तो ये फ्रंट armhol हो गया है। तो ये जो फ्रंट armhol और बैक armhol के बीच की जो दूरी होती है ये हाफ इंच की होती है। ये देखिए इस प्रकार से ये हाफ इंच की दूरी है यहाँ पर। तो इस प्रकार से आपको फ्रंट और बैक का एकदम परफेक्ट शेप देना है, तभी आपके ब्लाउज की परफेक्ट फिटिंग आएगी। और ये जो तरीका है ये बिल्कुल भी गलत है, इस प्रकार से armhol ka shape नहीं देंगे, इससे आपके ब्लाउज़ में बहुत सारा फुलान आ सकता है बैक साइड में या फ्रंट साइड में। तो इस प्रकार से आपको बराबर मार्किंग करनी है और उसके बाद ही armhol ka shape देना है। अब देखिए इसके बाद हमें एक काम यहाँ पे और करना है। ये जो निशान है इसको इस प्रकार से हमें डाउन करना है। देखिए इस प्रकार से लगभग हाफ इंच की दूरी होनी चाहिए। जो ऊपर वाली लाइन है उससे नीचे की तरफ हमें इस प्रकार से डाउन कर लेना है हाफ इंच की दूरी रख के। ये देखिए इस प्रकार से मैंने इसका डाउन कर लिया है, तो ये इस प्रकार से आएगा। तो देखिए ये बराबर हाफ इंच यहाँ पे आया हुआ है, उससे ज़्यादा आप यहाँ पे डाउन नहीं करेंगे, नहीं, नहीं तो आपके ब्लाउज में खिंचाव आ सकता है। तो यहाँ पर देखिए बस इतना ही आपको डाउन करना है। अब देखिए यहाँ पर ये जो डाउन करना होता है ना, तो इसको मैं पहले डाउन नहीं करती हूँ। जब भी मैं ब्लाउज़ की कटिंग करती हूँ उस समय मैं इसको डाउन बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। इसको मैं जब ब्लाउज़ की स्टिचिंग करती हूँ, जब फिटिंग करने की बारी आती है उस समय मैं इसको डाउन करती हूँ। क्योंकि देखिए हम ब्लाउज की सिलाई करते हैं, सिलाई में कभी-कभी कम ज़्यादा कपड़ा दब जाता है तो आगे पीछे का पल्ला कभी-कभी छोटा बड़ा हो जाता है।
अब जो beginners होते हैं उनको थोड़ा सा दिक्कत आती है सिलाई करने में ब्लाउज की, तो उनको उनके हिसाब से मैं इस चीज़ को बता रही हूँ। क्योंकि देखिए पहले से अगर हम इसको डाउन करके कट करेंगे ब्लाउज को, जब हम ब्लाउज की स्टिचिंग करते हैं और फिर कम ज़्यादा हो जाता है आगे पीछे का पल्ला, तो फिर हमको उसको बराबर करने के लिए और कपड़ा कट करना पड़ता है और फिर ज़्यादा डाउन होने के कारण आपके ब्लाउज में खिंचाव आने लगता है और वहाँ पे फिटिंग भी अच्छे से नहीं आती। तो I hope कि ये आपको समझ में आया होगा। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको कटोरी blouse cutting से संबंधित एक चीज़ यहाँ पे बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से हम गले की चौड़ाई ले लेते हैं ढाई इंच और देखिए ब्लाउज के गले की लंबाई हम किस प्रकार से नापते हैं। देखिए इस प्रकार से आपको तिरछा रखना है टेप को और हमेशा आपको गले की लंबाई तिरछे में ही नापनी है। इस प्रकार से अगर आप बॉडी से मेजरमेंट लेते हैं तो उस समय भी आपको इसी प्रकार से तिरछा रखना है टेप को शोल्डर के ऊपर और यहाँ पर आपको गले की लंबाई नापनी है। तो यहाँ पर हम नॉर्मल साढ़े छः इंच ले लेते हैं गले की लंबाई, नॉर्मली हम साढ़े छः इंच रखते हैं। तो इस प्रकार से देखिए अब चौड़ाई भी हम ढाई इंच रखेंगे नीचे की तरफ। अब यहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमने बॉक्स बना लिया है। अब यहाँ पर हम गले का शेप दे देते हैं। देखिए इस प्रकार से गोल शेप देंगे। तो जहाँ से हमने ये गले का शेप यहाँ पर देना स्टार्ट किया है तो वहीं से हमें कटोरी का शेप देना होता है। तो देखिए ये बराबर डेढ़ इंच है, इस प्रकार से ये डेढ़ इंच इतना यहाँ पे दूरी होती है। अब देखिए ऊपर शोल्डर की तरफ हम इस तरह से टेप रखते हैं और यहाँ पर हमने जो डेढ़ इंच पर मार्किंग किया हुआ यहाँ तक ये पौने पाँच इंच आएगा। इस प्रकार से इस साइज़ में आप पौने पाँच इंच पर ऊपर से इस तरह से मार्किंग कर सकते हैं। अगर आपका चेस्ट का साइज़ अट्ठाईस है, तीस है या फिर बत्तीस है तो उस कंडीशन में आप यहाँ पर इस मार्किंग को साढ़े चार इंच पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से ये साढ़े चार इंच पर हम यहाँ पर फ़िलहाल इस तरह से मार्किंग कर लेते हैं। तो इस प्रकार से हम जब मार्किंग करते हैं उसके बाद यहाँ से हम कटोरी का शेप देते हैं। तो ये जो निशान है ये या आपके चेस्ट के साइज़ के हिसाब से कम ज़्यादा हो सकता है। अब देखिए किसी का चेस्ट साइज़ अगर छत्तीस है या फिर अड़तीस है या फिर चालीस है, तो इस कंडीशन में आपका कटोरी तक का जो अंतर है वो कितना रहेगा, शोल्डर से लेकर कटोरी तक ये अंतर आपका रहेगा पाँच इंच। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से आप बड़े साइज़ का blouse cutting कर रहे हैं तो पाँच इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे शोल्डर से। तो ये देखिए इस प्रकार से हमें जैसे चेस्ट का साइज़ कम रहता है तो ये दूरी कम रहेगी कटोरी तक की, और अगर ज़्यादा साइज़ है चेस्ट का तो ये ये दूरी भी कम रहेगी। अब देखिए सात इंच अगर गले की लंबाई है और यहाँ पे हम चौड़ाई ढाई इंच ही रखते हैं, देखिए इस प्रकार से, और इसको भी इस तरह से मिला देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर भी आपको इस प्रकार से डेढ़ इंच पर मार्किंग कर लेनी है। तो ये आपका बराबर पाँच इंच ये दूरी आएगी शोल्डर से लेकर कटोरी के जॉइंट तक की। तो देखिए इसी प्रकार से आपको चेस्ट के साइज़ के हिसाब से इस दूरी को कम ज़्यादा करना पड़ता है। और जब भी आप बॉडी से मेजरमेंट लेते हैं गले की लंबाई का, तो इसी प्रकार से आपको मेजरमेंट लेना है, तिरछा रखें। इस प्रकार से अगर आप मेजरमेंट लेते हैं तो आपके ब्लाउज़ के गले की परफेक्ट लंबाई आपको मिल जाएगी। तो देखिए ऐसा नहीं है कि मैंने आपको बता दिया और आप सीख गए, ऐसा नहीं है। आपको बहुत ज़्यादा इसकी प्रैक्टिस करनी होती है। इस एक एक्सपीरियंस होता है हमारा। जब हम जैसे जैसे ब्लाउज़ की कटिंग स्टिचिंग करते हैं तो हमें इसका अनुभव आता जाता है और हम इसमें काम को अच्छे से सीख लेते हैं। तो आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इस आपको ये सब चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी है वीडियो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.